कि अब आज में आपके लिए अब आज में आपके लिए अब सफेद कलर की उन में यह बुनाई लेकर आई हूं यह बहुत इजी बुनाई है और बहुत जल्दी और बहुत आजानी से यह पढ़ जाते है यह देखे इस तरीके से तो फिर स्टार्ट करते हैं अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक और कमेंट और सेर जरूर कीजिएगा फिर स्टार्ट करते हैं कि यह बुनाई मैं इसी इस चोटे पैटर्न में डाल नहीं हूं जिसमें मैंने 22 फंदे डाली हुए हैं यह पीछे का पल्ठे दागा पीछे किया और दो फंदे सीधे बनाए दागा आगे किया दो फंदे एक सोरी एक फंदा उल्टा लिया दागा पीछे किया दो फंदे सीधे बनाए दागा आगे किया एक फंदा उल्टा बनाए दागा पीछे किया दो फंदे सीधे दागा आगे किया एक फंदा उल्टा दागा पीछे किया दो फंदे सीधे धागा आगे किया एक फंदा उल्टा धागा पीछे किया दो फंदे सीधे फिर धागा आगे किया एक फंदा उल्टा धागा पीछे किया दो फंदे सीधे इसी तरीके से हमें ये पूरी सलाई उतारनी है लास्ट का फंदा हमें गांट पाले ही लेना है अब हम सीधे पल्ट पे आते हैं इसमें जो हमने पीछे उल्टे तरफ के जो दो फंदे फली वाले लिये थे ये फंदे हम इधर गांट पाले लेंगे पहला फंदा हम स्लिप कर लेते हैं फंदा आगे किया दो फंदे गांट पाले बनाएंगे फिर फंदा पीछे किया एक फंदा हम फली वाला बनाएंगे सीधे तरफ हमें दो फंदे गांट पाले बनाने हैं आगे किया दो फंदे गांट वाले बना लिए फंदा पीछे किया एक फली वाला फंदा बना लिए फंदा आगे किया दो गांट वाले फंदे बना लिए फंदा पीछे किया एक फली वाला फंदा ये भी सलाई हमें इसी तरीके से बनानी है यह देखे अब हम पीछे पर्ल की तरफ बना लेते हैं फंदा पीछे किया जो हमने उदर गाठ वाले फंदे बनाए थे हम उल्टी सब्सिंस तरफ up पर फंदे दो बनायेन संदे, गाठ वाला बनाये जो बनायें चुछे compare एक सब्सिंस, पाध किया और उसलों juego ना प्रइल BECON अधा मेन ने किसा लिए एक भी lik , पाध कि सलाई कंटिनू इसी तरीके से पूरी सलाई कंटिनू करेंगे अब यह हमने पेन दस सलाईयां बना ली हैं देखे एक दो चार पांट जैसा दस सलाईयां बना ली हैं अब हम यह इस तरीके से जो इदर यह सबसे लास्ट वाला फंदा है दो फली के बीच में जो गांठी है इसके एक फली और दो गांठों के बराबर मुझे जो फली आ रही है इसके सबसे लास्ट वाले फंदे में से हम यह जो फंदा है इस फंदे को हम आगे करके इसमें ऐसे फंदा निकालेंगे एक बार दो बार और ये फ्रेंड तीन बार फिर हम इसको इस सलाई में ये फंदे हम सारे उतार लेते हैं और जो हमारी फली है इसके साथ फंदा हम इस तरीके से बिल लेते हैं ये हमारा इस तरीके से फंदा कंप्लीट हो जाता है और दो गांठे बना लेते हैं अब हम इसी तरीके से ये फंदा बिल लेते हैं अब हम फिर उसी तरीके से करेंगे इसमें इसे फंदा लिया खीचा अपने तरफ को फिर दूसरी बार भी फंदा हमने इसी तरीके से लेकर अपनी तरफ को खीचा फिर ये हम फिर तीसरी बार भी ऐसा ही करेंगे अपनी तरफ को फंदा लेकर खीचेंगे और ये जो फली वाला फंदा है इसमें हम ये सारी फंदे साथ में लेकर और बिल लेंगे ये हमारा इस तरीके से डिजाइन बनता चला जाएगा यह देखें फ्रेंट दो गांठे बना ली और यह फंदा फली बिन लिया अब यह दो गांठे बिन ली अब हम फिर उसी तरीके से इस फंदे को आगे करेंगे और इसमें से फंदा लिया सबसे लास्ट वाले मैंसे फंदा लिया हमने अपने तरब को खींचा फिर हमने थोड़ा फंदा डिला करके फिर लिया इसी मैंसे तीन बार हमें कंटिन्यू फंदा आगे करना है और फंदा एक मैंसे ही लेकालना है इस तरीके से और यह फली बाला कि साथ इनको सारे फंदों को हमें बिन लेना है ये देखिए तो हमारी एक लाइन कम्प्लीट होती है बिनाई की फंदा पीछे किया बिन लिया फंदा आगे किया बिन लिया लाष्ट का फंदा हमें उतारना है ये फ्रेंड हमारी इस तरीके की कम्प्लीट होती है अब पीछे का पल्ट हमें उसी तरीके से बनाना है जो हमने उदर गांठे वाले फंदे बनाए है वो हमें उल्टी तरब से सीधे उतारनी है बिनने है और जो हमने एक फली उतारी है, वो हमें उल्टे तरफ से गाठ बाली बनानी है, फंदा पीछे किया, दो फंदे बिन लिये, फंदा आगे किया, एक फंदा बिन लिये, फंदा पीछे किया, दो फंदे बिन लिये, फंदा आगे किया, एक फंदा बिन लिये, फंदा पीछे किया, दो फंद हमने बिलनी है अब इसी तरीके से हम कंटिन्यू करेंगे यह पूरी सलाई कि नौ सलाई हमें इसी तरीके से बनानी है दस भी सलाई पर हमें दूसरी बिनाई डालनी है अब हम यह फंदा इस तरीके से यह सलाई उतार ली फंदा पीछे करके जैसे हमने इस तरप से यह बनाई डाली थी अब हम इसी तरीके से यह बनाई डालेंगे फंदा आगे करके यह खीचा और इसके उपर रखा फिर इसमें से पंदा आगे करके इस तरीके से इस पर फंदा आगे कर रहा और इसमें से हमने फिर उसी तरीके से यह फंदा इसमें डाल दिया अब ये हम फली वाले फली सहित फंदा पीछे करके सारे फंदे हम उतार लेते हैं, ये हमारी इस तरीके से बिनाई कंप्लीट हो गए फंदा आगे किया गांट वाला फंदा बनाया फंदा पीछे किया फली बनाया फिर फंदा आगे किया गांट वाला फंदा बनाया अब फिर उसी तरीके से हम फंदा इधर अंदर लेते हैं इसके एक बार दो बार तीन बार सारे फंदे सीधे किये फली के साथ फंदे बिन लिए फंदा आगे किया गांट बाला बनाया फंदा पीछे किया फली बाला बनाया फंदा आगे किया गांट बाला बनाया फिर उसी तरह के से फंदा आगे करके इस तरह के से हम एक मैंसे तीन बार लेते हैं दो ये तीन सारे फंदे सीधे किए और फली वाले फंदे के साथ हमने इस तरीके से फंदा पीछे गारा और बिन लिए ये बिनाई हमारी तयार हो गई ये देखे फ्रेंट हमारी बिनाई तयार है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करें लाइक करें शियर करें थैंक यू झालाओ झालाओ झाल झाल